कई किरेंगे, हमें सरवाइकल बहुत हो जाता है कि इसके लखशन जो है कि आपके बेक साइड में खिचाँ पैदा हो जाता है, चिरचड़ापन हो जाता है, सिर में दर्द बेक साइड में खिचा-किचा रहना, क्योंकि लगातार जो computer का काम करते हैं, kuršियों में बैठे रहते हैं, लिखने का काम करते हैं या बजाने का जैसे बच्चे जादा तर इसी में लगे रहते हैं computer में या phone में लगातार तो चिर्चिरापन बहुत आ जाता है, खिचाब पड़ जाता है नाडियों में पीछे दर्द रहने लग जाता है और कुछ भी अच्छा नहीं लगता है सुनना सुनना लगने लग जाता है बेजनी सी च्छाई रहती है तो यह सब और भी कारण हो सकता है लेकिन सिर्वाइकल के भी लखशन है सर्वाइकल से ऐसा होता देखा गया है एकांत अच्छा लगता है कोई बोले अच्छा नहीं लगता उसकी आवाज भी बद्दी लगती है बुरी लगती है तो उसके लिए एक तरीका हमने बताया है कि एक बेंच हो या चारपाई आप उस पे लेटें पहले सीधे लेट जाए फिर पाओं के बल अपने आपको थोड़ा पीछे की तरफ सरकाए और ये चाती इतनी आपकी आजाए चाती तक ये जगा ये आप चारपाई से आगे ले जाए माली जी ये चारपाई है तो इतना ये सिर्वडा हिस्सा पीछे ले जाए और फिर दोनों हाथ पीछे करने हैं और पूरा गर्दन को डिला छोड़ दे अगर फॉस्स टाइम कर रहे हैं और थोड़े मोटे हैं आप एक आदमी जुरूर होना चाहिए जो पाओं को पकड़ के रखे अकेले मत करें और ये करने से पहले आप थोड़ा घूम लें तो हाथ पीछे लटका दें गर्दन पूरी पीछे की तरफ कर दें इस वस्था में आप कम से कम पंदरा सेकेंड जरूर रुकें आदा मिंट मिंट रुक जाओ तो कह नहीं क्या आदे मिंट से शुरू करें मिंट तक जाएं और जैसे आदा मिंट हो जाए तो जो परिवारजन है या तो वो आपका हाथ पकड़के आपको थोड़ा सा पीछे या फिर आप खुद जवान बच्चे हैं तो जैसे ऐसे हाथ ने चारपाई को पाई है और पीछे को सरकले अपनी जगा पर आजाएं वैसी लेटे रहें कुछ देर और जब बैठे होंगे तो बैठना है एक मिंट उसमें अगर हलका सा आपको चक्कर आता है ऐसा सीधे होने के बाद तो इसका मतलब थोड़ा सरवाहिकल और ज्यादा आता है तो ज्यादा तो आदा मिंट आप रुके आदा मिंट सीधे होगे आदा मिंट फिर किया कम से कम तीन चार वार फिर साथ बार सुभा दुपैर शाम ऐसा आप करोगे तो पांस साथ दिन में ये चीज़ें आपकी दूर हो जाएंगी और सरवाहिकल से आप तंदरुस्त हो जाएंगे